आया इन जो को बनाना शुरू करते हैं इसमें, मैंने यह पचास फंदे लियें आर यह इन, सिलाइया वो मैंने इसमें यह दस नमबर की उस की उन, जान जान भूद लैम्दे मत पैले हम इस सिद्धी सिलाइ में इसन तरह सी फंदे बना लें गी और उसके जब हम उल्टा बुनते हुए आएंगे तो हम इसमें उल्टी इसलाई में इस तरह से हमनी दार्यां बनानी है तो निवह धार्यां क्म्प्लेट करके मैं आपको आगे दिखाती हूं यह देखिए 50 कंद डाले थे सीधी सिलाई में स इस तरह से बनाते हुए मैंने इसकी यह दारियां complete कियें यह देखिए इस तरह से दिखाए दे रही है यह मैंने इसमें साथ दारियां बनाई हैं सीधी और उल्टी साइड को काउंट करेंगे तो यह 14 सिलाई हैं और वैसे यह जो धारियां जैसे बने हुए हैं तो यह एक 456789 यह बीच वाली जो हैं क्रीम कलर से मेरून से फिर ग्रीन से फिर मेरून से फिर क्रीम कलर से यह मैंने 9 सिलाईयां complete के हुए हैं और यह उपर हमारे पास total 7 हैं तो 9 और 14 यह और 14 सिलाईयां हैं और यह हमारी 9 सिलाईयां हैं तो यह इस तरह से दिखाए दे रहा हैं देख अब जिस साइड में हमने ये फंदे डाले थे, हमारा दागा है जिस साइड में, उससे हमने एक जुराब में इस साइड से फंदे कम करने हैं, और दूसरी साइड में हमने इस साइड से फंदे कम करने हैं, ये हमारे पास टोटल 50 फंदे हैं, हमने 25 फंदे घटाने हैं, एक इसी साइड में यह जैसे धागा मैंने आपको बताया तो यह हमारे पास देखें यह दोनों तरफ के धागे देखेंगे तो इसमें यहां से मैंने इस साइड से बना रखा और इस साइड से गटाया हुआ इस तरह से और अब मैं इसमें इधर से बनाऊंगे और इधर से ये रॉंग साइड इसकी ये वाली है तो अब देखिए यहां से मैं इसमें दो का एक करती हूं सिलाई ले लेते हम देखें अब ये हमारा इधर से बना हुआ है तो ये इधर से घटे का तो उल्टी साइड से होगा सीध्य उल्टे का फरक पड़ता है तो ये दुन्यों तरफ ईसे दो फंदे हैं आप गटाने का तरीका कोई पी रख सकते है वो जरूरे नहीं है जो में बता रहे हूँ कि वहीं तरीका करेंगे है तो ये 2 फंदे इस तरह से बनाई हमने इस फंदे को इस पे चड़ा लिए और यहां से अमने इस तरह सी ये बना लिए दो हो गए हमारे, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और इस तरह से घटाते हुए हमने इसमें 25 फंदों तक घटाने हैं, तो मैं इसमें घटा के आपको फिर दिखाते हूँ आगे, ये देखिए, ये मैंने इसमें 25 फंदे कम कर देखिए, और इधर हमारे पास ये 25 फंदे ही बचे हैं, देखिए, मैं काउंट करके बताते हूँ आपको, ये हमारा धागा यहां पे है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, बारा, दोनी, 24 और एक हमारा 25, तो जी, अब हम देखिए, मैं इसमें स सिध्धी, सिध्धी बुनाई कर रहे थी, तो मैं इसको, इस फंदे को उतार लूँगे, और धागए को उधर लेके जाऊंगे, क्योंकि मेरे को सिध्धी बुनाई करनी है तो इस तरह से कस लेंगे, और इसको हमने उपर 25 फंदों के साथ, इसकी ये इतनी लंबाई पूरी करनी है यह इसमें देखिए यह हम सिध्धी सिलाई में भी सिध्धा बुनेंगे और उल्टी सिलाई में भी सिध्धा बुनते हुए लंबी पट्टी बनाएंगे जिस तरह से हमार पास यह पट्टी बनी हुई है और इस पट्टी की लंबाई हमने किस तरह से देखनी है कि हमे इस तरह से करना है, देखे, ये ऐसी, और ये देखे, हमारे पास ये, अभी इसमें दो चार सिलैयां और complete होंगी, तो ये हमने यहां तक लंबाई पूरी करने है, और एक साइड में इसकी पट्टी, इस साइड में आएगी, एक साइड में इस साइड में आएगी, तो ये बन के इस तरह से त्यार हो गया और आब इसमें के डिकी यह दोनों तरफ से हमारे यहां से सीथी साइड आए सकी और यह देखे जिदर से हमने फंदे डालके करा था वो इस साइड में और इसमें आप देखिए एक तरफ में इसमें इधर पट्टी बनाई हुई है इस तरह से और एक तरफ में इस साइड में पट्टी बनाई हुई है अब हमने क्या करना है कि इनको इस तरह से ये फंदे घटाने है दोनों तरफ के ये फंदे घ लंबाई पूरी होगी इसकी भी हमने इसी तरह से ये लंबाई पूरी कर लिए हमने ये देखिए और आब मैं इसमें यहां से ये फंदे गटाऊंगी फंदे गटाने का हमारा वही तरीका है और यहां से हम दो फंदों का एक करेंगी और इस तरह से और इसको इस फंदे कोट पर इसी स्लाई पर चड़ा के और इसको फिर से दो फंदों का एक फिर इसी तरह से यह देखिए ऐसे हाँ इस तरह है यह सारा हम दुनों पटियां घटा लेंगे यहां से और फिर मैं आपको यह घटा के फिर दिखिए यहां से मैंने इसको बंद कर लिया अब हम इसको सीधी साइड इस तरह से रखके उल्टी साइड से अंदर की तरह सीधी साइड रखेंग और उल्टी से इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे और अब हमने यहां से इसकी सिलाई करनी है यह मैंने इसमें सुई में दागा डाल लिया तो अब मैं यहां से इसको यह सिलाई करूंगे और उसके बाद इसकी यहां पर आके यह सिलाई करूंगे यह इतनी इस तरह से तो अब म में हम यहां से ऐसी इस तरह से सिलाए करेंगे मैं simple सी सिलाए किये तरीका कोई भी रख सकते है अपनी इच्छा से जो इसमें आपको असानी से comfortable हो छिलाए करने माने एक हम ऐसा सिलाए करते हैं एक हम इधर से लेते हैं और फिर इधर से लेतें अंदर की तरफ को वो वाली सिलाई भी कर सकते हैं तो मैं यह सिलाई करके यहां तक आऊंगी यहां से सिलाई करते हुए मैं यहां पर आके आपको फिर आगे बताते हैं इसको उमने इस तरह से करके किस तरह सिलाई करने हैं तो यहां के यहां पर आके फिर दिखाते हैं यह दे इसे कर लूँगे और यहां से इसको इस तरह है शेप देते हुए एक किनारे से लेके आऊंगे और यहां से इसको इस तरह है और यहीं से हम इसको पापीस हो जाएंगे कि ऐसी और यहीं दाके को हम अंदर यह अंदर कतम करतेंगे इसे इस तरह है अब देखिए यह हमार पास ऐसे आजए कि जुराब इस तरह से यह और यह पहननी हुई यह इस तरह से दिखाई देगी जैसे यह इसमें दिख लिए यह दाएंभाएं का होगा इसमें परक चोटा साइज है मेरा यह जो प्लास्टिक वाला बूट है यह साथ नंबर का है और यह जो मैंने बनाया है यह पांच नंबर का है तो थोड़ा कस के आ रहा है तो देखिजी यह पहनी हुई इस तरह से दिखाई देगी तो उमीद है आपको यह स्लिपर सॉप्स बनाने असा बंदाएंगे तो अच्छे लगते हैं तो शेर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद